नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं डीआर डॉग। मेरे पास है Nothing Phone 1 जो हाल फिलहाल में इंडिया में लॉन्च हुआ है एक्सक्लूसिवली ऑन Flipkart. मेरे पास है eight G B RAM, two fifty six G B ROM variant. And इस वीडियो में बात करने वाले हैं इसी डिवाइस का कुछ hidden features and tips and tricks के बारे में। ये एकदम स्टॉक एंड्रॉइड में तो चल रहा है, लेकिन फिर भी इसके अंदर ऐसे बहुत सारी hidden features and tips and tricks है जो आप लोगों के लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है अगर आप ये वाला स्मार्टफोन को लेते हैं तो। जहाँ तक सॉफ्टवेयर का सवाल है, यहाँ पर आपको मिलता है नथिंग ओ एस 1.0.1 और अगर हम लोग देखते हैं एंड्रॉयड वर्जन, यहाँ पर आपको मिलता है Android twelve out of the box which is really good. इसके साथ साथ यहाँ पर आपको और भी तीन साल का तो अपडेट मिलेगा ही। थोड़ा बहुत ओ टी जी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर टाइप सी तो है तो मैं यहाँ पर ओ टी जी लगा दिया और देखते हैं ओ टी जी सपोर्ट करता है कि नहीं। जी हाँ, तो यहाँ पर आपका ओ टी जी का ऑप्शन आ गया है एंड उसके बाद आप ओ टी जी के जितने भी फाइल्स है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। That's pretty good. Desktop में अगर कोई भी फोल्डर्स है उसको आप एनलार्ज या फिर स्मॉल कर सकते हैं। प्रेस एंड होल्ड करने के बाद यहाँ पर एनलार्ज का एक ऑप्शन आता है, तो इस प्रकार का वो फोल्डर देखने को मिलेगा। अगर आप चाहते हैं तो प्रेस एंड होल्ड करने के बाद उसको आप मिनिमाइज भी कर सकते हैं, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है। बात करते हैं glyph इंटरफेस के बारे में। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन पैनल पर भी आपको glyph इंटरफेस मिल जाएगा, नहीं तो directly you can go to setting. Settings के अंदर आपको glyph इंटरफेस मिल जाएगा। अभी ये जो glyph इंटरफेस है पीछे का लाइट, उसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं आप अपने हिसाब से, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद लाइट का जो इंटेंसिटी है ज़्यादा कम होगा वो भी आप बढ़ा सकते हैं। ये जनरली बाय डिफॉल्ट फिफ्टी परसेंट था तो मैं उसमें भी रखा है। उसके बाद यहाँ पर आपको आता है अलग अलग रिंगटोन। अभी रिंगटोन यहाँ पर देखिए साउंड ओनली है या फिर विथ लाइट है, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। साउंड ओनली मतलब खाली साउंड होगा एंड अगर आप विथ लाइट के साथ चाहते हैं तो ऐसा होगा। तो लाइट कुछ इस प्रकार का देखने में है, तो मैं एक एक करके हटाता हूँ। तो गाइज़ ये देखने में तो बहुत बढ़िया लग रहा है, आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन अलग-अलग साउंड है, आप नोटिफिकेशन साउंड को भी अपने हिसाब से यहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकते हैं। गूगल असिस्टेंस है, उसके बाद फ्लिप टू glyph मतलब फ्लिप करने से वो म्यूट हो जाएगा, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर आपका अवेलेबल है। तो there are couple of things that you can do. हालांकि glyph में ज़्यादा तो नहीं है, यही सब बचा कुचा गिना चुना कुछ चीज़ें हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ तक फिंगरप्रिंट स्कैनिंग का सवाल है, यहाँ पर आपको एक ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है and which works pretty fine. ये काम करता है लगभग टेन आउट ऑफ टेन। मैंने अभी तक जितना इस्तेमाल किया ये काफ़ी फास्ट एंड एक्यूरेट है। उसके साथ साथ अगर फेस अनलॉक देखा जाए, फेस अनलॉक भी बहुत अच्छे से काम करता है। It works ten out of ten. यहाँ पर विजेट्स देख लेते हैं। प्रेस एंड होल्ड करने के बाद यहाँ पर कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिलता है। उसके बाद आपको वॉलपेपर स्टाइल ऑप्शन मिलता है, तो अगर आप जिस टाइप का वॉलपेपर चाहे तो वो आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर चेंज वॉलपेपर है, जो बाय डिफॉल्ट वॉलपेपर है वो तो आप है। उसके साथ साथ यहाँ पर गूगल के जितने भी, ये नथिंग वॉलपेपर एक्चुअली बेसिकली दो, और गूगल के यहाँ पर बहुत सारे सेटअप वॉलपेपर्स आपको मिल जाता है जो डायरेक्टली आप अपने फ़ोन पे सेट कर सकते हैं। खाली यही नहीं, यहाँ पर जो प्रोफाइल ग्रिड है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं, फाइव इंटू फाइव या फिर फोर इंटू फाइव, वो भी आप करके स्पेस को बढ़ा सकते हैं। That option is also available. Apart from that यहाँ पर आपको मिल जाता है आइकॉन पैक। सो यहाँ पर नथिंग आइकॉन पैक है, आप चाहे तो और भी दूसरे आइकॉन पैक्स को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके यहाँ पर इंस्टॉल करके अपने फ़ोन को कस्टमाइज कर सकते हैं। नथिंग का कुछ कुछ स्पेशल विजेट्स है जो देखना बनता है। यहाँ पर आप अगर विजेट सेक्शन में जाएंगे, नथिंग लॉन्चर का यहाँ पर तो आपको चार पाँच विजट्स देखने को मिलता है। सबसे पहला जो है ये क्लॉक विजट है, तो टच एंड होल्ड करके मैं इसको यहाँ पर प्लेस करता हूँ। उसके बाद इसको आप बड़ा छोटा तो कर ही सकते हैं। उसके बाद डायरेक्टली शॉर्टकट्स है, तो प्रेस एंड होल्ड करने के बाद आप इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं। जी हाँ, बड़ा छोटा आप कर सकते हैं। और यहाँ पर कुछ एडिट ऑप्शन है नहीं, फॉर द टाइमिंग यहाँ पर एडिट ऑप्शन नहीं है। कुछ कुछ का एडिट ऑप्शन है, कुछ कुछ का एडिट ऑप्शन नहीं है। This is second type of clock, तो ये टाइप का क्लॉक भी आप रख सकते हैं। ये दोनों आता है, एक सॉलिड आता है और एक ट्रांसपेरेंट आता है। तो अगर आप चाहते हैं तो इसको आप एडिट भी कर सकते हैं, यहाँ पर एडिट का ऑप्शन आता है और यहाँ पर आप इसको सॉलिड भी कर सकते हैं। ये वेदर वाला है, तो प्रेस एंड होल्ड करके मैं वेदर को यहाँ पर रख सकता हूँ। यहाँ पर भी एडिट का ऑप्शन है, तो फ़ारेनहाइट है, सेल्सियस है, करंट लोकेशन है, उसके बाद स्पेसिफिक लोकेशन आप इसको चेंज करके इसको आप ऐसे रख सकते हैं। And this is the final widget जो मैं इस्तेमाल कर रहा था। यहाँ पर भी एडिट का ऑप्शन है, तो यहाँ पर वेदर आप शो कर सकते हैं, वेदर आप नहीं भी शो कर सकते, वेदर नहीं शो करेगा, खाली डेट शो करेगा। एंड अगर आपको वेदर शो करवाना है, सिंपली आप ऐड कर दीजिए तो वेदर को आप यहाँ पर देख पाएंगे। ये काफ़ी मिनिमलिस्टिक है एंड देखने में भी बहुत बढ़िया लगता है। इसको आप बड़ा छोटा नहीं कर सकते, इसी साइज़ का है, कॉर्नर में रहता है, बट देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। ऊपर से नीचे करेंगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलता है। यहाँ पर काफ़ी बड़ा बड़ा नोटिफिकेशन पैनल है। यहाँ पर सिम है, हॉटस्पॉट है, उसके बाद वाईफाई है। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ एंड 5 गीगाहर्ट्ज़ वाईफाई सपोर्ट तो है ही। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको अलग अलग कस्टमाइजेशन के साथ साथ यहाँ पर एडिट का ऑप्शन मिलता है। तो अगर आपको और भी ज़्यादा बटन्स चाहिए, इसको आप यहाँ पर नीचे से ऊपर जाके यहाँ पर ऐसे ऐड कर सकते हैं। ऐड करके सभी चीज़ आप डायरेक्टली नोटिफिकेशन पैनल से एक्सेस कर पाएंगे। तो मैंने पूरा को यहाँ पर डाल दिया। डालने के बाद कुछ इस प्रकार का लगता है, ऐसे ऐसे आप इसको देख सकते हैं। थोड़ा सा बड़ा है, होपफुली आपको लगता हो थोड़ा सा बड़ा है, बट इस टाइप का देखने में अच्छा लगता है। एक सेटिंग्स का यहाँ पर ऑप्शन है जहाँ पर आप डायरेक्टली सेटिंग्स में जा सकते हैं। एंड फ़ोन को पावर ऑफ करने के लिए भी आप डायरेक्टली यहाँ पर आप उसको पावर ऑफ कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं या फिर रीस्टार्ट कर सकते हैं। जहाँ तक स्क्रीन रिकॉर्डिंग का सवाल है तो यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है, वो है ये। आप चाहे तो अपने स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं, डिवाइस ऑडियो या फिर बाहर का ऑडियो या फिर माइक्रोफोन ऑडियो, वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। टच स्क्रीन मतलब टच का जो आपका साइन है वो रहेगा कि नहीं, वो भी आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग का बहुत एक बढ़िया ऑप्शन है। स्टॉक एंड्रॉइड है, उसकी वजह से यहाँ पर आपको कोई भी ब्लोटवेयर नहीं मिलेगा। मैंने कुछ कुछ यहाँ पर एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है टेस्ट करने के लिए। एडिशन अगर एप्लीकेशन देखा जाए गूगल के कुछ कुछ एप्लीकेशन है, उसके अलावा यहाँ पर ज़्यादा आपको एप्लीकेशन नहीं मिलता। इवन जो लोग पूछ रहे थे कि एफएम रेडियो का सपोर्ट है कि नहीं, जी नहीं, यहाँ पर एफएम रेडियो नहीं मिलता है। अगर आप अपने डिवाइस का स्क्रीन को शेयर करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। यहाँ पर स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन अवेलेबल है। सिंपली आप यहाँ पर जाकर स्क्रीन कास्ट ऑप्शन इनेबल करके आपके आसपास के जितने भी स्मार्ट स्पीकर्स या फिर टीवी है उससे आप अपने डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं। That option is available. Apart from that you can get the N F C. N F C यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है, तो जो लोग वायरलेसली डेटा मतलब चीज़ ट्रांसफर करना चाहते हैं या फिर आप पेमेंट करना चाहते हैं वो ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। तो जल्दी से वायरलेस चार्जिंग को टेस्ट कर लेते हैं। तो ये एक वायरलेस पावर बैंक है जिसमें वायरलेस ट्रांसफर होता है एंड वायरलेस चार्जिंग यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से होता है। ये काफ़ी एक अच्छा एड ऑन है, तो वायरलेसली आप इसको चार्ज कर सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर यहाँ पर मिल जाता है आपका डिस्प्ले एंड डिस्प्ले के अंदर यहाँ पर मिलता है आपको रिफ्रेश रेट। यहाँ पर जो रिफ्रेश रेट है बाय डिफॉल्ट आपका आप 120 हर्ट्ज या फिर स्मूथ डिस्प्ले रखा जाता है। आप इसको एक्चुअली 60 हर्ट्ज या फिर 120 हर्ट्ज में रख सकते हैं। ये LPO तो नहीं है, सो उसमें क्या होता है वन हर्ट्ज तक भी चला जाता है, लेकिन वन हर्ट्ज तक ये नहीं जाएगा। तो या तो ये सिक्सटी हर्ट्ज या फिर हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज तो ऑटोमेटिकली ये अपनी स्क्रीन को एडजस्ट करेगा। डायल में चले जाते हैं, डायल में जाने के बाद यहाँ पर तीन बिंदु है, उसमें क्लिक करने के बाद सेटिंग्स पर आप जा सकते हैं। यहाँ पर कॉल ब्लॉकिंग, कॉल अकाउंट्स, ये सब चीज़ आप कर सकते हैं, बेसिक्स जो जो चीज़ें होता है। लेकिन यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग का मुझे वैसा कोई ऑप्शन नहीं मिला, लेकिन फ्लिप टू साइलेंट का ऑप्शन है, मतलब अगर आप इसको फ्लिप करके रख सकते हैं तो वो साइलेंट हो जाएगा। तो ये एक दो ऑप्शन मुझे मिला, हालांकि ज़्यादा कस्टमाइजेशन ऑप्शन कॉलिंग में नहीं मिलता है। कैमरा के अंदर जब आप जाएंगे उसके बाद आप वीडियो में जा सकते हैं। वीडियो में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है which is a glyph light. Actually ये आपका जो एलईडी लाइट है, मतलब जो आपका टॉर्च लाइट है वो ऑफ हो जाता है। ये जनरली ऑन होता है, ये नॉर्मल जो फ्लैश लाइट है वो ऑन होता है। उसके बाद आप इसको glyph लाइट को भी ऑन कर सकते हैं। Glyph लाइट ऑन करने के बाद कुछ इस प्रकार का लगता है जिससे आप वीडियो या फिर फोटो वोटो खींच सकते हैं। लेकिन हाँ, इसमें ध्यान में रखना पड़ेगा कि इसमें तो बैटरी थोड़ा ज़्यादा जाएगा, तो वो थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। कैमरा में यहाँ पर एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर जो रियर कैमरा है, रियर कैमरा आप फोर के थर्टी एफ में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, फुल एच डी सिक्सटी एफ में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर हम लोग सेल्फी कैमरा में जाते हैं तो ये रहा आपका सेल्फी कैमरा। सेल्फी कैमरा में only for full H D thirty F का ही ऑप्शन है, तो ये थोड़ा बहुत डिसअपॉइंटिंग फैक्टर है। एंड फोटो के अंदर जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है जहाँ पर ट्वेल्व मेगापिक्सल को आप डायरेक्टली फिफ्टी मेगापिक्सल में कन्वर्ट कर सकते हो। तो अगर आप चाहते हैं तो हायर रेजोल्यूशन फोटोज उठा सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं इसको ट्वेल्व मेगापिक्सल में फोटो उठाता हूँ, here is a photo. उसके बाद मैं एक फिफ्टी मेगापिक्सल में फोटो उठाता हूँ, here is a photo. मैं आपको बेसिक डिफरेंस दिखाता हूँ। सो ये रहा आपका नॉर्मल फोटो, जिसमें अगर हम थोड़ा बहुत डिटेल्स में जाए तो यहाँ पर डिटेल्स है आपको 12.6 मेगापिक्सल है, three zero seven two into four zero nine six है, फोर पॉइंट वन एम बी का फोटो आया है। फोटो काफ़ी शार्प एंड डिटेल्ड है। एंड ये है 50 मेगापिक्सल का फोटो। इसका अगर यहाँ पर देखते हैं 50.3 मेगापिक्सल है, six one four four into eight one nine two आपका रेजोल्यूशन है एंड इलेवन एम बी का फोटो आता है। तो ये बेसिक डिफरेंसेस आपको मिलेगा दोनों रेजोल्यूशन में। सेटिंग्स के अंदर यहाँ पर सिस्टम है, सिस्टम के अंदर सिस्टम अपडेट है। मैं जब फोन लिया था तभी संग संग यहाँ पर एक सिस्टम अपडेट आया है 93.81 एम बी का, जहाँ पर आपको कुछ कुछ अपडेट्स के बारे में ओ एस है, H D R ten plus है एंड बाकी कुछ कुछ फलाना ढिगाना यहाँ पर कुछ अपडेट्स है। तो मैंने अब तक अपडेट नहीं किया है, मैं अभी अपडेट करने वाला हूँ। उसके बाद देखता हूँ कि परफॉर्मेंस में कुछ इंप्रूव हुआ है कि नहीं। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर बैटरी परसेंटेज शो नहीं करता, उसके लिए डायरेक्टली आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स में, उसके बाद जाना पड़ेगा बैटरी में एंड यहाँ पर आपको इनेबल करना पड़ेगा बैटरी परसेंटेज, जहाँ पर आपको बैटरी परसेंटेज स्टेटस बार में शो करेगा। यहाँ पर कभी कभी क्या होता है, हम लोग कोई भी काम कर रहे हैं और नोटिफिकेशन बैक साइड में आता है, लेकिन अगर आप चाहते हो तो बबल कन्वर्सेशन इनेबल कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर एक पॉपअप होगा, उसको टैप करके आप उसको यूज कर सकते हैं। उसके लिए सिंपली आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स में, उसके बाद नोटिफिकेशन ऑप्शन है एंड यहाँ पर आपको मिलता है बबल कॉन्वर्सेशन, इसको आप इनेबल कर दीजिए। जब भी आप इनेबल करेंगे यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे हो तो उसको टैप करके फिर से उसको रिप्लाई करके वो फिर मिनिमाइज हो जाएगा। तो ये ऑप्शन भी इस डिवाइस में अवेलेबल है। In terms of the sensor, इस डिवाइस में आपको सभी टाइप का सेंसर मिलता है, starting from accelerometer, gyroscope, light sensor, proximity sensor, magnetic field Gravity sensor, linear acceleration, rotation vector, step counter and orientation. इस डिवाइस में आपको एल वन का सर्टिफिकेशन मिलता है विच इज़ रियली गुड. मतलब अगर आप हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स या फिर अमेजन प्राइम देखते हैं वहाँ पर आप फुल एच डी कंटेंट को एंजॉय कर पाएंगे। सेटिंग्स के अंदर और एक बहुत अच्छा चीज़ है which is digital wellbeing. Digital wellbeing क्या करता है आपके आपका जो डेली यूसेज का पैटर्न है उसके बारे में सभी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर रहता है। तो अगर आप इसको बच्चे को देते हो या फिर खुद भी इस्तेमाल करते हो, end of the day at least आप सारा दिन का आपका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो आपको मिल जाएगा कि आपने कौन सा चीज़ कितना टाइम के लिए इस्तेमाल किया है, क्या चीज़ में आपको कंट्रोल करना चाहिए। तो डिजिटल वेलबींग क्या करता है, हेल्प करता है आपको to control use your devices. कुछ अगर ज़्यादा होता है उसको कम कर सकते हैं। तो this is a very good feature actually जो गूगल ने ऐड किया है उनके डिवाइसेस में, एंड Nothing Phone 1 में भी ये वाला ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर कुछ जेस्चर सेटिंग्स का ऑप्शन है, उसके लिए जाना पड़ेगा सेटिंग्स, उसके बाद सिस्टम, सिस्टम के अंदर आपको मिल जाता है जेस्चर सेटिंग्स। यहाँ पर क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप नेविगेशन बटन को चेंज कर सकते हैं। अगर आप फुल स्क्रीन चाहते हैं तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर नेविगेशन बटन चाहते हैं वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैं जनरली इस्तेमाल करता हूँ। एंड जो जेस्चर नेविगेशन है उसके अंदर ही आपको सेटिंग्स मिल जाता है जिसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं, राइट लेफ्ट अप डाउन, तो that you can do. But मैं जनरली थ्री नेविगेशन बटन इस्तेमाल करता हूँ। अपार्ट फ्रॉम that यहाँ पर आपको क्विक ओपन कैमरा है, मतलब अगर आप दो बार पावर बटन को प्रेस करते हैं तब कैमरा ऑन हो जाएगा। तो इंस्टेंटली अगर आप कुछ क्लिक करना चाहते हैं तो that you can do via this option. Tap to show the lock screen and lift to show the screen, ये ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है। बेसिकली अगर ऐसा है, अगर डबल टैप करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये स्क्रीन ऑन हो जाता है, या फिर अगर फ़ोन ऐसा रखा है अगर आप इसका उठाते हैं तब भी ये स्क्रीन ऑन हो जाता है। तो ये ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल है। एक्चुअली ये स्क्रीन खुल गया क्योंकि मेरा फेस अनलॉक ले लिया, विच इज़ वेरी फास्ट। तो ये कुछ कुछ ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। एंड फ्लिप टू आपका जो glyph है वो ऑप्शन भी यहाँ पर अवेलेबल है। फ्लिप टू glyph में बेसिकली क्या होता है, आपका लाइट अप होता है, ट्रिगर अलग अलग होता है। आप इसको उल्टा करके रख के भी आपको पता चलेगा एग्जैक्टली उधर क्या चल रहा है। तो ये एक एडिशनल ऑप्शन है that you will get with Nothing Phone 1। Guys ये था कुछ hidden features and tips and tricks. हालांकि यहाँ पर स्टॉक एंड्रॉइड है तो ज़्यादा तो फीचर्स नहीं है, लेकिन मुझे जो जो फीचर्स इंटरेस्टिंग लगा वो सब चीज़ मैंने आप लोगों से शेयर किया। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर एंड डेटा को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। I and Nothing Phone 1 related ऐसे बहुत सारे फोटोज एंड वीडियोस आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पे एंड मेरे सोशल मीडिया हैंडल पे। तो अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो इस वीडियो में अभी तक इतना है। This your host me signing off, hope to see you in my next video. Bye bye.